हेलो डियर स्टूडेंट्स, ईवीएस या पर्यावरण अध्ययन की क्लास में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आप नंदिता के मामा की परेशानी के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। पिछली वीडियो में जाना था कि नंदिता ने मुंबई में रहना सीख लिया था। उसने अपनी मामी के साथ बबलू के घर जाने के लिए लिफ्ट का प्रयोग करना भी सीख लिया था। बच्चों, आजकल नंदिता के मामा बहुत परेशान हैं। चलो जानते हैं उनकी परेशानी का कारण। आप फोर्थ क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग राउंड या आसपास का पेज नंबर 144 ओपन करें और इस वीडियो के साथ साथ इस टॉपिक को अपनी बुक पर भी देखें। अ न्यू वरी, एक नई चिंता। Mama had said that he would take me around to see Mumbai. मामा ने कहा था कि वे मुझे मुंबई घुमाने ले जाएंगे। The children around here talk to a lot about Chowpatty. बस्ती के बच्चे चौपाटी की बहुत बातें करते हैं। They say that big film stars also come there. वे कहते हैं कि वहाँ बड़े-बड़े फिल्म स्टार भी आते हैं। बच्चों, मुंबई में फिल्मों को बनाने के लिए बहुत सारे स्टूडियो हैं। वहाँ पर बहुत सारी फिल्में बनाई जाती हैं, इसलिए वहाँ पर बहुत सारे फिल्म स्टार भी रहते हैं। Maybe when I go there I might see a film star. Nandita कह रही है कि काश जब हम वहाँ जाएं तो मुझे भी कोई फिल्म स्टार दिख जाए। पर नंदिता चौपाटी क्यों नहीं जा पा रही है, चलो जानते हैं। These days Mama is so worried. I cannot ask him to take me to Chowpatty. आजकल मामा बहुत परेशान हैं। मैं उनसे मुझे मुंबई घुमाने को भी नहीं कह सकती। Last week some people had come with a notice that everyone should move out of this place. पिछले हफ्ते कुछ लोग बस्ती खाली करने का नोटिस दे गए थे। They say a big hotel will be built there. वे कह रहे थे कि अब यहाँ बड़ा होटल बनेगा। Mama was saying that this is the third time in the last 10 years that he got such notices. मामा ने बताया था कि पिछले 10 सालों में उन्हें तीसरी बार नोटिस मिला है। बच्चों, मामा को किस लिए नोटिस मिला? चलो आप बताओ। हाँ, बिल्कुल ठीक, ज़मीन को खाली करने के लिए। अच्छा, ज़मीन को खाली क्यों करवाया जा रहा था?
हाँ, बिल्कुल ठीक, क्योंकि उस ज़मीन पर एक बड़ा होटल बनाया जाना था। People who live here have been given another place to make their houses. जो लोग यहाँ रह रहे हैं उन्हें अपना घर बनाने के लिए कोई दूसरी जगह दी जा रही है। But it is very far away, another corner of the city. इस झुग्गी के बदले जो जगह मिली है वो शहर से बहुत दूर है, समझो शहर का दूसरा कोना। There is no drinking water, no electricity. वहाँ ना पीने का पानी है ना बिजली। तो बच्चों, क्या ऐसी जगह रहा जा सकता है? हाँ, वहाँ रहना बहुत मुश्किल होगा। I don't even know if any bus goes there. पता नहीं वहाँ कोई बस भी जाती है या नहीं। How will mama reach his work place from so far? मामा इतनी दूर से काम पर कैसे आएंगे? How much money will he have to spend and how much time also? कितना ज़्यादा पैसा लगेगा और कितना ज़्यादा टाइम भी। And mummy will she get some other work there? मामी को वहाँ काम मिलेगा भी या नहीं? If mama moves to a new place, how will I be able to visit my mother? अगर मामा नई जगह चले गए तो मैं माँ से मिलने कैसे आऊँगी? Mother is not even completely well as yet. Nandita बता रही है कि माँ तो अभी भी पूरी तरह से ठीक नहीं हुई है। बच्चों, जरा सोच कर देखें, यदि किसी को भी अपना घर छोड़कर कहीं दूसरी जगह जाना पड़े तो कैसा लगेगा? हाँ, बहुत बुरा लगेगा और दूसरी जगह जाकर बहुत सारी समस्याओं का सामना भी करना पड़ेगा। तो बच्चों, आपने इस वीडियो में नंदिता के मामा की परेशानी के बारे में जानकारी प्राप्त की। आप इस जानकारी को अपनी नोटबुक पर नोट करें। इस वीडियो में इतना ही। Have a nice day.